नमस्कार, आप देख रहे हैं DD Kisan. मैं हूं AI कृष और आज हम हरियाणा और पंजाब में होने वाली खेती किसानी से संबंधित सलाहों के बारे में पूरी जानकारी देंगे। मौसम को ध्यान में रखते हुए हरियाणा के किसान हरे चारा के लिए मक्का और बाजरे की बुवाई कर लें। साथ ही किसान नेपियर बाजरा और गिनी घास की बुवाई भी शुरू कर सकते हैं। हरियाणा के किसान गन्ने फसल की बेहतर वृद्धि के लिए सात से बारह दिनों के अंतराल पर सिंचाई करें। यहाँ के किसान खरीफ फसल के लिए खेत तैयार कर लें। पानी की बचत के लिए किसान धान की सीधी बुवाई कर सकते हैं। साथ ही शाम के समय सिंचाई करें और मिट्टी की नमी बनाए रखें। हरियाणा के किसान कपास की बुवाई का काम पूरा कर लें। बुवाई से पहले खेतों में सिंचाई जरूर कर लें। अधिकतम उपज प्राप्त करने के लिए नियमित अंतराल पर कद्दू वर्गीय फसलों की तुड़ाई कर लें। अभी का समय हरियाणा में भिंडी, लोबिया और करेला की बुवाई के लिए उपयुक्त है। यहाँ के किसान खीरा, खरबूजा और लौकी की सीधी बुवाई कर सकते हैं। बात करें पंजाब की तो यहाँ के किसान मूंगफली की सिंचित फसल की बुवाई मई के अंत तक पूरी कर लें। किसान मूंगफली की J eighty seven, T G thirty seven A, S G nine nine और एम पाँच सौ बाईस बीज का उपयोग कर सकते हैं। पंजाब के किसान धान की नर्सरी की बुवाई शुरू करें। यहाँ के किसान पानी की बचत के लिए धान की सीधी बुवाई करें। पंजाब के किसान मक्के की फसल को परिपक्वता तक एक सप्ताह के अंतराल पर नियमित रूप से सिंचाई करें। यहाँ के किसान टमाटर, बैंगन, मिर्च, शिमला मिर्च और कद्दू वर्गीय फसलों की नियमित अंतराल पर सिंचाई करें, लेकिन अधिक पानी देने से बचें। इसके अलावा मार्च में बोई गई खरीफ प्याज की नर्सरी की देखभाल करें और नियमित अंतराल पर सिंचाई करें। इसी तरह कृषि और किसानों से जुड़ी हर महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए DD Kisan.